चालाग बीवी, शाम और राधा राइगड गाउं में रहते हैं, वैसे तो उनके अपने घर में ही दो वक्त का खाना पूरा नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी शाम हर रोज किसी ना किसी नए मेहमान को दोपेर के खाने पर घर ले आता है, एक दिन राधा कहती है, ये क्या है जी, जब आपको पता है कि हमारे पास अपना पेट भरने तक का खाना पूरा नहीं होता, फिर क्यों रोज किसी ना किसी नए मेहमान को घर लेकर आ जाते हो, ऐसे तो जिन्दगी जीना मुश्किल हो जाएगा, मेहमानों को खिलाना पूर्य का काम होता है, इससे भगवान खुश होते है, तुम क्यों उसके बीच में आकर पाप की भागेदारी बन रही हो, दुबारा मेरे सामने ऐसी बात मत करना समझी, इसी तरह राधा बहुत बार श्याम को समझाने की कोशिश करती है, पर वो हर बार एक ही बात बोल कर उसे चुप करा देता है, इन्हें समझाना तो बेकार है, मुझे ही कोई ऐसी तरकीब सोचनी होगी, जिससे महमान अपने आप ही यहाँ आनब बंद कर दे, राधा तरकीब सोचनी में लग जाती है, और इसी तरह कुछ दिन बीच जाते हैं, एक सुबह, श्याम बिना कुछ बताए जल्दी घर से निकल जाता है, और राधा अपने काम में लग जाती है, कुछ घंटों बाद श्याम अपने एक दोस्त के साथ घर वापसाता है, श्याम की बात पर राधा हैरानी से उसकी तरफ देखने लगती है, लेकिन दोस्त के साथ होने की वज़ा से कुछ बोल नहीं पाती, घर में तो ठीक तरसे दो लोगों के खाने लायक तक दाल चावल नहीं है, और इन्हें महमान बुलाने हैं, बस अपना अपना बोलते हैं, दोसरे की तो कभी सुननी ही नहीं है, क्या करूं मैं? राधा क्या करूं क्या नहीं की उलजन में फसी ही होती है, कि उसके दिमाग में एक तरकी बाती है, जिस पर वो श्याम और उसके दोस्त के घर से बाहर जाती ही, रसोई में से सिल्बटा निकाल कर लाती है, अब मुझी मेरे ये साथ ही ही इस मुश्किल से बाहा निकालेंग राधा सिल्बट्टे पर रोली, चावल और हल्दी डाल कर उसे महमानों के बैटने की जगह पर ली जाकर रख देती है कुछी देर में वो तीनों महमान भी घर पहुँच जाते हैं आये जी, पधारिये, हमें आप का ही इंतिसार था जे शक्रिया, शाम भाई कहा है? वो न, बस आते ही होंगे, तब तक आप बैठिये न जैसे ही वो तीनों अपनी जगह पर बैठते हैं, तो सामने पूजा की ये सिल्बट्टे को रखा देख, असमंजस में पढ़ जाते हैं और बहन ये सिल्बट्टे की पूजा कर इसे यहां क्यों रखा है? क्या ये आपकी यहां का कोई रिवाज है? अरे नहीं नहीं, वो तो मेरे पती की मननत है, इसलिए पूजा की है हैं? सिल्बट्टे पर कैसी मननत? मेरे पती ने मननत ली है, कि वो अपने महमानों को खाना परोस्थी से पहले, इस सिल्बट्टे से तीन बार उनके सिर पर मारेंगे राधा की ये बात सुन, तीनों महमानों के चेहरों की हवाईया उड़ जाती है जिसे देख राधा मन ही मन हस्ती हुई, उन्हें दिलासा देते हुए कहती है अरे आप लोग फिक्र मत कीजिए, ज्यादा तेज नहीं मारेंगे, बस तीन बार सरासी थपकी और ये सुनते ही, तीनों महमान डर से कापते हुए, तुरंट अपनी जगह से उठ खड़े होते हैं अरे अरे आप सब उठ क्यों गए, मेरे पती बसाती ही होंगे, फिर सब साथ में घाना खाईएगा अरो जी नहीं, हमें कुछ नहीं घाना ये कहकर तीनों महमान बिना एक पल की और देरी की एक घर से बाहर भाग जाते हैं, जिनने जाते हुए घर के अंदर आता श्याम देख लेता है अरे वा राधा, उन तीनों महमानों ने तो बड़ी जल्दी खाना खा लिया नहीं न, बिना खाए ही चले गए अरे वो क्यों? क्योंकि वो खाने से पहले मुझसे ये सिल्बटा मांग रहे थे, तो मैंने बोल दिया कि मेरी मा ने दिया है, मैं नहीं दे सकती, बस फिर वैसे ही चले गए राधा की बात सुन, शाम गुस्से से लाल होकर उस पर चिलाने लगता है तुम पागल हो क्या? मेमान को नाराज कर दिया, मेमान जो मांगे उन्हें वो देना हमारा फर्ज है, इतनी सी बात तुमें कब समझ में आएगी? मैं अभी उन्हें ये सिल्बटा दे कर वापस घर में ले आता हूँ, तुम खाना तयार रखना अब शाम सिल्बटा उठाए घर से बाहर निकल जाता है और मेमानों को ढूणना शुरू कर देता है, जो उसे पास में ही एक पेड़ के नीचे बैठे दिखते हैं शाम उनके पास पहुँचनी ही वाला होता है कि वो उसे सिल्बटी के साथ आता देख, दोबारा भागना शुरू कर देते हैं, जिस पर शाम भी उनके पीछे भागने लगता है अरे रुको, मैं आप लोगों को ये देना चाहता हूँ, अरे आप लोग रुको तो सही अरे भाई ये तो हाथ दो कर पीछे पढ़ गया अरे जुबान कम और पैर तेज चलाओ वो तीनों पिटाए के डर से और ज्यादा तेज भागने लगते हैं इसी तरह तीनों मेहमान आगे-ागे और शाम सिलबटे के साथ उनके पीछे-पीछे पूरे गाउं में खुमते हैं जिससे धीरे-धीरे गाउं में ये खबर फैल जाती है कि शाम दयालू और उधार इनसान तो है लेकिन अब से वो किसी की भी महमान नवाजी से पहले सिल्बटे से तीन बार उसके सिरपर मारेगा जिसके प्रभाव से अब लोग उसके गर खाने पर आना बंद कर देते हैं इस तरह राधा अपनी होश्यारी और सिल्बटे की मदद से शाम के महमानों वाली आदत से छुटकारा भी पा लेती है और घर की शान्ती भी भंग नहीं होती जरूरी नहीं कि हर जंग हत्यार से ही लड़ी जाए कुछ के लिए सर्फ दिमागी चाल ही काफी होती है और अगर शान्ती के साथ अच्छे से दिमाग लगा कर सोचा जाए तो मुश्किल से मुश्किल समस्या का समाधान मिल ही जाता है